एक सिस्टम दे रखा है, आप देख सकते हैं यहाँ पर तीन इक्वेशंस हैं और यहाँ पर पूछा गया है कि के के किस वैल्यू के लिए इस सिस्टम का इनफाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशन होंगे। तो यहाँ पर के के फोर सजेस्टेड वैल्यू आपको ऑप्शंस में दे रखी है। तो सबसे पहले सिस्टम का सॉल्यूशन होगा या नहीं होगा इसको हम चेक कैसे करते हैं, क्योंकि यहाँ पर एक ये नॉन होमोजीनियस सिस्टम है। सबसे पहले हम ऑगमेंटेड matrix लिख लेंगे। अगर मैं रो वाइज लिखता हूँ ऑगमेंटेड matrix को वन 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 और लास्ट एलिमेंट थ्री, फिर second row one minus one minus one four और लास्ट रो होगी वन माइनस फाइव के और सिक्स। अब मैं इस matrix पर एलिमेंट्री रो ऑपरेशन लगा दूंगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस matrix को लास्ट कॉलम को छोड़कर जो matrix होती है उसको कॉफिशिएंट matrix बोलते हैं, और ये कांस्टेंट matrix अगर हम उसमें ऐड कर देते हैं तो ये ऑगमेंटेड matrix हो जाए। कंडीशन है कि रैंक ऑफ ए यानी कि कोफिशिएंट matrix सेम होनी चाहिए रैंक ऑफ ऑगमेंटेड matrix, जिसको मैं ए डॉट बी से लिखता हूँ। यहाँ पर सॉल्यूशन यानी कि कंसिस्टेंट होने के लिए कंडीशन है, लेकिन अगर इनफाइनाइट मैनी सॉल्यूशन है तो इसकी जो रैंक है वो आपकी लेस होनी चाहिए नंबर ऑफ वेरिएबल से, यानी कि यहाँ पर वेरिएबल थ्री है, इससे कम होनी चाहिए। कम होना चाहिए यानी कि आप समझ सकते हैं कि एक हमें ज़ीरो रो इसमें मिलेगी। तो सबसे पहले मैं इस पर एलिमेंट्री रो ऑपरेशन अप्लाई करता हूं और देखता हूं कि मुझे क्या फॉर्म हो रहा है। एलिमेंट्री रो ऑपरेशन अप्लाई करने पर फर्स्ट रो को मैं ऐसे रखता हूं, यानी कि उसमें कोई चेंजेस नहीं करता हूं, one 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 three. Second row में रो को मैं चेंज करता हूं, यानी कि R two minus R one apply कर देता हूं, minus two minus two one, और सिमिलरली मैं थर्ड रो में भी वही चेंज करता हूं, यानी कि R three minus R one, ये मुझे मिलेगा zero minus six K minus one और थ्री। अब मैं फिर से आर थ्री पर एलिमेंट्री रो ऑपरेशन लगाता हूँ, यानी कि क्या लगाऊंगा, आर थ्री को मैं चेंज कर रहा हूँ R three minus three times R two, तो ये इक्विवेलेंट matrix हमें मिलेगा। First row same one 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 three, second row भी same two two minus two one, और जो थर्ड रो है वो मुझे मिलेगी zero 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 K plus five, और लास्ट रो भी लास्ट एलिमेंट, लास्ट रो का लास्ट एलिमेंट जीरो। अब यहाँ पर ये देख सकते हैं इतना ये आपका कॉफिशिएंट matrix है, और कॉफिशिएंट matrix की ये लास्ट एंट्री है के प्लस फाइव। अगर k plus five non zero हो जाए तो इसका जो रैंक होगा वो आपका थ्री हो जाएगा, जबकि हमें क्या चाहिए, इनफाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशन चाहिए, और इनफाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशन होने के लिए यहाँ पर जो रैंक है वो थ्री से कम होना चाहिए। इसका मतलब क्या हुआ कि k प्लस फाइव की वैल्यू जीरो होगी, इससे हम ये कह सकते हैं कि k equals to minus five होना चाहिए। अगर हमें इसके इनफाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशन चाहिए तो k equals to minus five option A correct होगा।